Hello guys, आप लोगों को पता है कि competition community की website पर एक विसेश पहल सुरू किया गया था discussion community जिस पर आप लोग current affair पर आधारीत, आप लोग यहां पर mains की तयारी करते हो और बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा अच्छा प्रयास भी किया है और बहुत सारे लोग करना चाहते हैं पर वो कर नहीं पा रहे हैं कुछ समस्या उनके सामने आ रही है तो आज मैं सरल भासा में आपको समझाने जा रहा हूँ कि discussion community के साथ में आप लोग कैसे जोड़ सकते हैं तो एक एक इस्टे बहुत ध्यान से सुनियेगा बहुत ही सरल है कुछ नहीं करना है आपको सबसे पहले आप किसी ब्राउजर में competition community सर्च कीजिए जैसे ही competition community सर्च करोगे आपके सामने इस तरह से हमारी website का homepage ओपन होगा यहाँ पर उपर जाहिए आपके सामने दो तरह से option दिख रहे हैं एक login दिख रहा है और एक register दिख रहा है तो अगर आप हमारी website के पुराने user हैं तो आप यहाँ से login कर लीजे और अगर आप नए हैं तो यहाँ पर बगल में जो register वाला option दिख रहा है यहाँ पर सारी अपनी information जो भी detail है उस सारे इसको fulfill कर लीजे एक बात ध्यान रखिएगा mobile number और mail ID दोनों आपका valid होना चाहिए जो आपके पास में है वही डाली है क्योंकि इस पे एक link आएगा और एक OTP आपके mobile number पर आएगा जो कि आपको register करने में यहाँ पर help करेगा ठीक है इसके बात जब आप register हो जाएंगे तो जो user ID और password आपने यहाँ पर डाला है वो user ID और password यहाँ पर डाल कर आप login कर लीजे क्योंकि ध्यान रखिएगा discussion community पर आप ऐसे तो जा सकते हैं लेकिन बिना login किये आप उस पर comment नहीं कर सकते अगर यहाँ आपने login कर लिया तो यहाँ जो आपके छोटे-छोटे boxes दिख रहे हैं यहाँ पर नीचे पर देखो यहाँ से भी आप जा सकते हो जो discussion लिखा हुआ है या फिर विचार यहाँ पर click किजे तो यहाँ पर जैसे ही click करोगे तो यहाँ पर आपको देखो दो तरी की चीज़े देखेंगे एक तो discussion community दिख रहा है एक तो question community दिख रहा है तो आप यहाँ पर click करो discussion community पर ठीक जैसे ही discussion community पर click करोगे यहाँ पर आपके सामने discussion community का page open हो गया होगा और यहाँ पर देखिए, दो तरह से चीज़े दिख रही है, एक राष्टिय और अंतराष्टिय मुद्दे और दूसरा आपका चतिस गड़ के मुद्दे, तो आपको जिस मुद्दे पर आपका content लिखना है या फिर पोस्ट करना है, तो आप यहाँ जैसे मैं चतिस गड़ के मुद्दे पर क्लिक किया, आप राष्टिय मुद्दे पर भी करके कर सकते हो, अगर आपको वहाँ पोस्ट करना है, तो आप यहाँ पर चतिस गड़ के मुद्दे पर क्लिक कर लिजे, ठीक, तो चतिस गड़ के मुद्दे पर जैसे ही क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह स सारे आपको option मिलेंगे जैसे ही आपने 36 गड़ के मुद्दे पर click किया तो हमने हर हपता जो सुरू किया था उसमें दिखेगा जैसे इस हपते जो हमने topic create किया है वो है 36 गड़ की वर्तमान sectionic इस्थीति में इबाओं के topic पर post करना आप उहाँ click किज़े जैसे मैं ने यहाँ पर click किया 36 गड़ की वर्तमान sectionic के इस्थीति में इबाओं के समख चुनोतियां और संभावनाए जैसे ही मैं इस पर click करूँगा अब मेरे सामने यहाँ पर यह सारे जितने लोगों ने post किया है और जितने सारे लोगों ने लिखा है उन सबका यहाँ पर विकल्ब खुल जाएगा ठीक है? इसके बाद आप जितने लोगों ने लिखा है उसको पढ़ भी सकते हैं और नीचे देखिए यहाँ पर जिन लोगों ने post किया है उनके post पर आप नीचे यहां पर comment भी कर सकते हो और जब आपको अपना post comment करना है तो आप यहां पर देखो comment topic के नीचे में भी comment है उस पर click करो और उस पर click करके या तो आप type करके यहां post कर सकते हो और अगर आप type नहीं कर पा रहे हो तो आप यहाँ से choose the file बगल में दिख रहा है आगर में copy पे या page पे लिख लो photo खीच लो या आप उसको pdf में भी convert कर सकते हो और इस choose the file के जरीए आप यहाँ से आसानी से अपने photo, अपने images, अपने file को भी attach कर सकते हो यह सभी हमारे तक पहुंच जाएंगे अब एक बात समझिएगा कि इससे आपको फैदा किया है यहाँ पर वो बच्चे पोस्ट कर रहे हैं जो कई वार mains भी लिख चुके है और यहाँ पर वो बच्चे भी पोस्ट कर रहे हैं जो बहुत weak हैं या फिर अभी अभी इस तैयारी सुरू किया या उत्तर लेखन के बारे में उनको जादा जानकारी नहीं है तो जो बच्चे कमजोर हैं और जिनको उत्तर लेखन के बारे में जादा जानकारी नहीं है वो दूसरों बच्चों जिन्हों ने अच्छा लिखा है और जो अच्छा लिखते हैं उसके बारे हम लोग लागातार आपको अपटेट करते रहते हैं तो उन बच्चों से आप यहाँ पर सीख सकते हो कि कैसे लिखा जाता है इसके लावा हम लोग analysis वीडियो भी देते हैं तो वो analysis वीडियो देखकर भी आप बहुत कुछ सीख सकते हो और जो बच्चे टॉपर हैं उन्हें भी एक feedback मिलेगा कि क्या आप सही तरीके से जा रहे हैं या फिर जिस वज़े से भी आपका selection नहीं हुआ है क्या उसमें कुछ तरह से changes आ सकता है तो यहाँ पर बहुत सारे फायदे रहेंगे एक दूसरे के समझ में आप जो information है एक दूसरे से share कर सकोगे एक दूसरे के post पर comment कर सकोगे दोस्तों को जोड सकोगे तो एक दूसरे से जब बहुत सारे लोग जूडते जाएंगे न आपका जो benefit है ना वो दुगना होते जाएगा तो आप लोग इस तरह से discussion community से जरूर जूड़िएगा अपना post लिखने की कोसिस कीजिएगा और जरूर post कीजिएगा और दूसरों ने अगर अच्छा लिखा है और आपको अगर पढ़कर अच्छा लग रहा है तो उन्हें भी आप motivate कीजिए आप उनके post पर comment कीजिए कमिया निकालिए तो इस तरह से आप यहाँ पर जोड़ सकते हो हम लोग पूरी proper हर एक page हर एक के लेखन सैली को हम लोग यहाँ पर बार-बार analyze करते रहते हैं पढ़ते रहते हैं तो आप लोग यहाँ से post जरूर कीजिएगा बहुत ही simple process है और एक बात हमेसा ध्यान रखिएगा किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत आती है चाहे हो छोटी से छोटी problem क्यों नहों यहाँ पर जो mail ID दिया जा रहा है आपको competitioncommunity at the rate gmail.com आप इस पर mail कीजिए इसके अलावा जो website के ऊपर में जो IT queries नमबर आपको दिख रहा है नहीं इस पर call कीजिए अगर आपको यहाँ पर किसी भी तरह से इससे जवाब नहीं मिल रहा है तो आप मुझसे direct contact कर सकते हैं मैं अपना यहाँ पर मुबाइल नमबर दे रहा हूँ उस मुबाइल नमबर पर आप direct call कर सकते हो मेरा मुबाइल नमबर आपके स्क्रीन के उपर में है फिर भी आप लिख लिए 9098662572 आप इस पर direct call कर सकते हो लेकिन आप mail जरूर कीजिएगा अगर किसी भी तरह से छोटी सी छोटी भी दिक्कत आ रही है तो क्योंकि हम लोग यहाँ आपके लिए बैठे हैं और आपकी समस्या जो है वो हमारी समस्या है तो इस तरह से आप लोग discussion community से जरूर जूड़िएगा धन्यवाद